Power Breakfast में आपका स्वागत है, मैं हूँ डिम्पी कालरा। तो आज मार्केट के पास थोड़े बेहतर संकेत हैं। देखिए, दो दिन का consolidation था, इस consolidation में बाजार को थोड़ा करेक्ट भी होना था, हुआ भी है। It's a good sign. बाजार के अंदर इसी तरह का नेचर दिखना भी चाहिए। एक तरफा तेजी से कुछ ज़्यादा ही हो जाता है और मार्केट का पार्टिसिपेशन ये फिर दिखता है और ये फिर कहते भी हैं लोग कि अब पता नहीं बाजार कब और कैसे थमेगा, इसलिए पूरा जो जोश है सभी लोग बाजार के अंदर आ नहीं पाते। अच्छा एंट्री लेवल मार्केट ने दिया पिछले दो दिन के अंदर। आज एसजीएक्स Nifty एक बार देखिए जरा, आपको आज थोड़ा आपको ज़्यादा बेहतर दिखेगा। ये सात अंकों की बढ़त के साथ है। दो तीन दिन से हमको एसजीएक्स Nifty थोड़ा कमजोर भी दिख रहा था, लेकिन आज करीब सात अंकों के बढ़त है। अच्छा, एक और चीज़ आप देख रहे होंगे एसजीएक्स Nifty में, दस हज़ार तीन सौ पचास के लेवल के वापस ऊपर आ जाना, ये एसजीएक्स Nifty का है। हालांकि कल हमने दस हज़ार तीन सौ पचास के लेवल को तोड़ के क्लोजिंग की है और हमारे पास एक अहम सपोर्ट जो कि दस हज़ार दो सौ पचास से दो हज़ार अस्सी तक का है, वो अभी भी बचा हुआ है। तो आज उम्मीद कर सकते हैं अगर गिरावट ज़्यादा नहीं आए तो एक पुल बैक या फिर एक एक सीमित दायरा आपको जरूर जरूर देखने को मिलेगा। ज़्यादा गिरावट तो कम से कम आज के ज़्यादातर इंडिकेटर्स को देख के नहीं लगती। इस पे आगे हम चर्चा करेंगे, लेकिन जरा एक बार ग्लोबल मार्केट्स देख लीजिए। एशियन मार्केट्स में से मिला जुला रुझान है। हैंगसेंग करीब क्वार्टर परसेंट से ज़्यादा मजबूती के साथ ट्रेड कर रहा है। जापानीज मार्केट भी आज बढ़कर ही कामकाज करते हुए दिख रही है और जो भी बाजार खुले हैं उनमें ज़्यादातर बढ़त या फिर गिरावट क्वार्टर परसेंट से कम ही है। एक बार जरा यूएस मार्केट्स पे आप दिखा दीजिए, लेवल के हिसाब से ये रिकॉर्ड स्तरों पर फिर से बंद हुआ, वहां पर भी अर्निंग्स अपना ज़्यादा इंपैक्ट दिखा रही हैं। और इसके अलावा एक और चीज़ जो इस समय ग्लोबल मार्केट में नोटिस हो रही है वो है सऊदी अरेबिया के अंदर जो भी आप आ, वहां से खबरें निकल के आ रही हैं, पॉलिटिकल जो अनसर्टेनिटी थोड़ी बनी हुई है वो क्रूड को इंटैक्ट रखे हुए यानी कि बनाए हुए है साठ डॉलर के ऊपर अभी भी। संदीप मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़ चुके हैं और क्या क्या हुआ ग्लोबल मार्केट्स में और क्या क्या संकेत हैं ये उनसे समझते हैं। संदीप बताएं आप।
शुक्रिया डिम्पी। देखिए कल के मुकाबले जो संकेत है थोड़े बेहतर नजर आएंगे। एसजीएक्स Nifty की बात आपने करी, ज्यादातर एशियन मार्केट्स आज पॉजिटिव कारोबार करेंगे क्योंकि कल का जो हैंडओवर है वो पॉजिटिव है यूएस के मार्केट से। तीनों इंडाइसिस अगर आप देखें तो रिकॉर्ड ऊंचाई पे बंद हुए हैं, चाहे आप डाओ की बात कीजिए, एस एन पी की बात कीजिए या फिर नैस्डैक की बात कीजिए। यही कारण है कि आज ज़्यादातर मार्केट्स आपको एशियन एशिया में पॉजिटिव नजर आएंगे। कुछ जापान के डेटा पॉइंट्स आए हैं, जापान के मार्केट्स आज एशिया में लीड कर रहे हैं। चाइना के आज महंगाई के आंकड़े आने, वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है और उसके साथ साथ ट्रंप और जिनपिंग की एक बैठक है जिसमें नॉर्थ कोरिया एक मुद्दा हो सकता है, तो वहां से क्या निकल के सामने आता है ये हो सकता है कि दिन के दौरान जो मार्केट की चाल है उसके ऊपर निर्भर करेगा। तो एक बड़ी बैठक है जिसके ऊपर बाजार काफी ज्यादा फोकस कर रहे हैं। इसके अलावा यूरोपियन मार्केट्स काफी मिक्स बंद हुए थे और यूएस के मार्केट चूंकि डॉलर इंडेक्स में मजबूती फिर से बनी है, उसका फायदा भी आज एशियन मार्केट्स में देखने को मिला है। नाइन्टी फोर नाइन्टी के आसपास के जो लेवल्स हैं वो डॉलर इंडेक्स में देखने को मिल रहे हैं। तो कुल मिला के देखा जाए कल के मुकाबले अगर आप देखें तो आज के लिए जो सेटअप जो संकेत हैं वो काफी बेटर नजर आ रहे हैं। और एक बात यह भी है कि क्रूड ऊपरी स्तरों से थोड़ा थोड़ा अब हल्के होने के संकेत साफ तौर पे दे रहा है।
ठीक है,
सिक्सटी थ्री फिफ्टी के आसपास के जो लेवल्स हैं वो ब्रेंट में देखने को मिले, क्योंकि कल जो यूएस में तेल भंडार के आंकड़े आए थे वो अनुमान के विपरीत थे। अनुमान था कि उनतीस लाख बैरल जो इन्वेंट्री है वो घटेगी, बाईस लाख बैरल से बड़ी है, तो उसका जो इंपैक्ट है वो क्रूड पे भी देखने को मिल रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए बाजार पॉजिटिव थे और क्रूड गिर रहा है, वो भी इंडियन इकोनॉमी के लिए पॉजिटिव संकेत है।
ठीक है।
और आज जीएसटी काउंसिल की जो बैठक है वो अपने आप में काफी बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है।
संदीप, कोई एक ऐसा ट्रिगर जो ग्लोबल मार्केट से बहुत इंपॉर्टेंट हो?
जैसे मैंने कहा डिम्पी पहले भी कि आज ट्रंप और जिनपिंग इन दोनों की बैठक है, उसमें नॉर्थ कोरिया को लेकर बातचीत होनी है।
उनकी बैठक है, ठीक है,
इसको ग्लोबली जो मार्केट्स हैं वो काफी कीनली वॉच कर रहे हैं।
ठीक है,
वहां पे क्या फैसला निकल के सामने आता है, कल भी अगर आप, आपने देखा हो तो ट्विटर पे एक बार फिर से काफी कड़े बयान ट्रंप ने जारी किए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि यूएस को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए।
डन, यस,
तो क्या फैसले निकल के सामने आते हैं, क्या बातचीत होती है, उनके जो डिटेल्स आएंगे वो काफी इंपॉर्टेंट होंगे।
इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात आपने हमको हमारे सामने रखी, दर्शकों को बताया कि हाँ ठीक है, ये जो बैठक होने वाली है चाइना और अमेरिका की, खासकर उसमें मुद्दा नॉर्थ कोरिया ही रहने वाला है। शुक्रिया संदीप, ये हमको सभी डाटा देने के लिए। अब जरा एफ का कामकाज भी देखिए, अड़तीस सौ अड़तीस करोड़ की बिकवाली है, नंबर ठीक है, अड़तीस अड़तीस ज़्यादा रहेगा और इसमें बिकवाली है, लेकिन उतना ही खरीदारी कल कल डी ने की है। अभी काउंटर थोड़ा बड़ा है, हालांकि ये एफ की बिकवाली आपको उस दिन ज़्यादा तेज़ दिखती है या फिर ज़्यादा खरीदारी तेज़ दिखती है जिस दिन कोई बड़ा रिफॉर्म या कोई बड़ी खबर बाजार के अंदर आती है। तो जीएसटी से ठीक बैठक से पहले ये एफ की खरीदारी बिकवाली का आंकड़ा इंपॉर्टेंस रखता है। हालांकि एक छोटा ट्रिगर है, मार्केट का एक ब्रैकेट इस पर ज़्यादा रिएक्शन करेगा जो अट्ठाईस परसेंट से जुड़ा हुआ था, लेकिन फिर भी जीएसटी को आसान करना ये एफ का भी नोटिस में है, ये बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ होगी, ध्यान रखें इस बात का। अच्छा, आज बाजार पूरी तरह से सीमित दायरे में रह सकता है। ये गैप अप गैप डाउन वाला हिस्सा भी आजकल ज़्यादा आपको मिल नहीं रहा है। पहले होता था चालीस पचास पॉइंट ऊपर होता था, लेकिन आजकल ये भी दस पंद्रह पॉइंट में सिमट जाता है। आज जो रेंज है Nifty की वो दस हज़ार दो सौ साठ से दस हज़ार तीन सौ पचास की रेंज है, इस रेंज में रहेगा। आज Nifty बैंक की जो रेंज है वो पच्चीस हज़ार दो सौ से लेकर पच्चीस हज़ार चार सौ पचास की है, ये नोट करते जाइएगा। हालांकि अभी एक मार्केट एक्सपर्ट जगदीश ठक्कर से हम बात करेंगे ट्रेड आज कैसे लेना है, हम सिर्फ आपको एक मोटा मोटी रेंज आपके सामने रख रहे हैं कि इससे शायद बाहर नहीं जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं टूटेगा। आज तार बनाने वाली कंपनी, प्लाईवुड बनाने वाली कंपनी, बिजली उपकरण बनाने वाली कंपनियां, इन पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखें क्योंकि आज से जीएसटी की दो दिन की बैठक शुरू हो रही है, फैसला कल आएगा। आज बैठक के मोमेंटम से ही बाजार कुछ हद तक दिखाएगा अपना बढ़त या फिर गिरावट। दस हज़ार दो सौ की पुट, दस हज़ार चार सौ की कॉल, ये सबसे ज़्यादा एक्टिव होगी। वित्तीय सलाहकार को अपने साथ बिठाइएगा, समझिएगा उनसे कैसे ट्रेड करना है। हम भी आपके सामने कुछ डाटा इंपॉर्टेंट रखेंगे। फार्मा, रियल एस्टेट, सरकारी कंपनियों पे आपको ज़्यादा ध्यान रखना है, खासकर उन कंपनीज पे ध्यान रखें जिसमें विनिवेश था, जैसे कल एमएमटीसी, एसटीसी टूट गए थे, क्या आज फिर से टूटेंगे, इस पर थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये स्विंग, वाइल्ड स्विंग देंगे। और एक और शेयर है, नोटबंदी से जुड़ी हुई कंपनीज पर भी ध्यान रखिएगा, कहीं प्रॉफिट बुकिंग ना आ जाए उनमें, थोड़ा सा संभल कर इन सभी सेगमेंट्स पे आप ट्रेड कीजिएगा आज।
जगदीश ठक्कर मेरे साथ जुड़ चुके हैं, मार्केट एक्सपर्ट्स हैं। जगदीश जी शुक्रिया। आज मार्केट की रेंज को ज़्यादा बड़ी दिख नहीं रही है। असल में जीएसटी की बैठक को बाजार धीरे धीरे डिस्काउंट करने की कोशिश करेगा, कल वर्डिक्ट आएगा इसका। तो आप कैसे देखते हैं आज कैसे करना है मार्केट में काम सर?
डिम्पी जी नमस्कार।
नमस्ते सर।
अ, अ, मुझे लगता है कि जैसे आपने बिल्कुल सही तरह से उसको डिस्क्राइब किया, मार्केट का हाल वही है, बिल्कुल रेंज बाउंड रहेगा।
हम्म।
और एक टेक्निकली अगर आप कहें तो वही जो एक गान है जो कि जी ए जी डबल ए एन के अंदर वो मार्केट कल से आ चुका है, तो उसमें दो तरफा मार्केट का चाल होता है, एक तो एक नीचे की ओर घसीट जाता है या ऊपर की ओर ले जाता है।
हम्म।
नीचे की ओर जाने में वो करीब दो दस हजार दो, दो सौ का भी Nifty का एक संभावना लेवल आता है और ऊपर में दस हजार पाँच सौ पैंतीस का भी आता है।
ठीक है।
जहाँ तक आज का सवाल है, मैं समझता हूँ कि मार्केट रेंज बाउंड रहेगा, तो मेरा Nifty पे Buy कॉल होगा विद टारगेट ऑफ दस हजार तीन सौ तीस और स्टॉप लॉस आपको रखना है दस हजार दो सौ अस्सी का।
हम्म।
दस हजार जी।
ठीक है। ठीक है जगदीश जी, यही हमारा भी आज का लेवल है कि दस हज़ार दो सौ अस्सी, दो सौ पचास का रेंज ब्रेक करेगा नहीं और मार्केट एक थोड़ा पुल बैक दिखा सकता है, रुक जाएगा, कम से कम रुक तो जाएगा ही। जो दो दिन की थोड़ी गिरावट हमको मिल रही है, एक्चुअली गिरावट दोपहर बाद ज़्यादा मिलती है और आज मोमेंटम फिर से दोपहर बाद आपको ज़्यादा दिखेगा। हो सकता है पुल बैक का दिख जाए, फर्स्ट हाफ में उतना स्ट्रांग ना दिखे, इसलिए घबराइएगा नहीं, आराम आराम से बाजार के अंदर काम कीजिए। और ये रेंज थोड़ी आराम करने की है, इंडेक्स की consolidation की रेंज है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा ज़रूर। जगदीश जी, आज के शेयर्स?
दो शेयर है सर, दोनों Buy कॉल है। एक तो है टाटा India बुल हाउसिंग का है, वो Buy कॉल दिया है with target of one two one five और stop loss of eleven eighty five.
ओके, ठीक है,
दूसरा मेरा Buy कॉल है टाटा मोटर्स का, इसके परिणाम है आज, तो उसमें भी Buy कॉल है with target of four five zero.
हाँ,
Result बहुत अच्छे आने की बहुत उम्मीद है और इधर stop loss of four three zero. तो इसी रेंज के अंदर दोनों की खरीदारी की भी मेरी सलाह है। तो आप बिल्कुल स्टॉप लॉस रखे किए मार्केट का मूव जैसे अभी आपने फरमाया, बिल्कुल वो consolidation का है, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, अंडरटोन काफी बुलिश है।
हाँ, ठीक है सर, शुक्रिया आज सुबह सुबह हमको समय देने के लिए। बारह पंद्रह टारगेट है India बुल्स हाउसिंग का, ध्यान रखें इस पे। टाटा मोटर्स होगा 445 का। आज इसके नंबर्स हैं, अभी हम नंबर्स भी आपके सामने उतारेंगे, नंबर्स कैसे रहने वाले हैं, लेकिन एक ट्रेडिंग कॉल्स आप नोट कर लीजिए। अच्छा, इसके अलावा कुछ और ट्रेडिंग कॉल्स में जो अलग अलग ब्रोकिंग हाउसेस से हमको मिल रही हैं, जरा आप वो भी नोट कीजिएगा। इसमें एक्सेस सिक्योरिटीज, राजेश पलविया हमारे साथ जुड़ते हैं, ये उसी ग्रुप से बिलोंग करते हैं। एक्सेस सिक्योरिटीज 745 का एक टारगेट होगा, 720 का स्टॉप लॉस है। भारत फोर्ज कल अच्छा चला था, कल लास्ट में इनफैक्ट ज़्यादा अच्छा चला था, दो ढाई परसेंट की अच्छी क्लोजिंग देखी गया था ये। भारत फोर्ज पे आप ध्यान रखें, ये एक शेयर होगा। इसके अलावा जो दूसरे शेयर्स हैं उसमें जैन इरिगेशन, आपको पता ही इरिगेशन से जुड़ी हुई कंपनीज पे सरकार काफ़ी काम कर रही है, मतलब इरिगेशन को बढ़ावा देने के लिए उससे जुड़ी कंपनीज को फायदा मिलता है। 107 तक का टारगेट है, स्टॉप लॉस 98 का आप इसमें रख सकते हैं। तो जैन इरिगेशन दूसरी है।
इसके अलावा एशियन पेंट, ये तीसरा शेयर होगा, 1200 तक का टारगेट है। कल बर्जर और एशियन दोनों चल रहे थे। क्रूड के अंदर थोड़ी भी गिरावट आती है, 25 परसेंट से ज्यादा की कॉस्टिंग क्रूड से इनको मिलती है, गिरावट आती है तो उसका बेनिफिट भी वैसे भी आ जाएगा। और जीएसटी वाली ब्रैकेट भी ध्यान रखिए, 28 परसेंट की ब्रैकेट के अंदर पड़ा हुआ है ये भी एशियन पेंट, तो पेंट वाली कंपनीज पर भी ध्यान रखा जा सकता है। चेन्नई पेट्रो, ये चार सौ चौहत्तर का टारगेट है। कल अच्छा इसने मूव दिया था, इसके नंबर्स आए थे कल एक्चुअली अंतिम बाजी के दौरान, उसके बाद ये अच्छी क्लोजिंग देके गया। आज चल सकता है, पुल बैक ट्रेड है, 455 का एक स्टॉप लॉस है। ट्रेंड 322 का टारगेट है इसमें, आज 300 का स्टॉप लॉस रखें। एक सौदा यहाँ पे भी खड़ा किया जा सकता है। चॉइस ब्रोकिंग, ये सुमित बागड़िया जिसमें काम करते हैं वो फर्म है। बयालीस रुपए का टारगेट एससीसी के अंदर रखना चाहिए। एससीसी हमने कल आपको नोटिस करवाया था कि एक शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट इसमें हुआ था, ये 33 की रेंज छोड़कर कल 38 तक पहुंच ही गया। एक ही दिन में 5 परसेंट की मजबूती आई। अब बयालीस रुपए का टारगेट, नया टारगेट मिल रहा है थर्टी सेवन फिफ्टी का, एक आप स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं। ये कुछ एक सेलेक्टिव कॉल्स हैं जिस पे आपको ध्यान रखना है। लेकिन बात आज दिन भर होगी जीएसटी की, और Zee Business का एजेंडा भी यही है, तो इसी से शुरू करते हैं। आज की सबसे इंपॉर्टेंट खबरें बताना जीएसटी से जुड़ी हुई। आज से जीएसटी काउंसिल की बैठक शुरू होने वाली है। इसमें बड़ी खबर यह है कि 28 परसेंट के टैक्स दायरे में आने वाले करीब 80 परसेंट चीजें के दाम कम हो सकते हैं, यानी कि उन पर टैक्स रेट कम हो सकता है। ये कहना है जीएसटी काउंसिल के सदस्य सुशील मोदी का, जो कि बिहार के उप मुख्यमंत्री भी हैं। सुशील मोदी का कहना है कि 80 परसेंट चीजों जो 28 परसेंट के ब्रैकेट में आती हैं वो अब 18 परसेंट के दायरे में लाई जा सकती हैं। आज काउंसिल की बैठक में इस पर फैसला हो सकता है और एक फैसला बताने के लिए हमारे संवाददाता आलोक प्रियदर्शी भी जुड़े हैं। आलोक, ये दो दिन की बैठक है, आज क्या होगा, कल क्या होगा और पूरी रूपरेखा जरा हमको समझाएंगे इस बैठक की।
देखिए, आज से जो बैठक शुरू हो रही है जीएसटी काउंसिल की गुवाहाटी में, उसमें एक तरह से देखें तो जीएसटी जो लागू हुआ है देश में पहली जुलाई से, उसको एक नई शक्ल देने की तैयारी हो रही है। और वो तब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडस्ट्री के साथ बैठक में ऐलान कर दिया है कि जितनी भी जीएसटी पर अभी मंत्रियों की समूह की कमेटियां बनी हैं, उनके तमाम सिफारिशों को इसमें पॉजिटिवली सकारात्मक रूप से स्वीकार किया जाएगा और वित्त मंत्रालय इसके लिए और सरकार इसके लिए पूरी तरह से तैयार है। अगर ये हो जाता है तो अपने आप में एक बहुत बड़ा बदलाव होगा जीएसटी में, इस लिहाज से, क्योंकि इस जीएसटी की बैठक में अगर सबसे पहला नंबर देखें तो रेस्टोरेंट को लेकर जो आ, आ, कई सारी शिकायतें हैं या एनोमली है उसको दूर की जा, जा सकेगी। लोगों को रेस्टोरेंट में खाना खाना खा, सस्ता होगा और कई रेस्टोरेंट में जो अभी 18 परसेंट है वहां पर कमी आ सकती है। हालांकि इसमें पेच यह है कि वित्त मंत्रालय की तरफ से कहा गया था कि रेस्टोरेंट का रेट जीएसटी रेट सस्ता हो सकता है, बारह फीसदी हो सकता है, बशर्ते उन्हें इनपुट क्रेडिट न दिया जाए। लेकिन जो हिमंत बिस्वा शर्मा की जो कमेटी है उन्होंने ये कहा है कि नहीं, इनपुट क्रेडिट भी मिलना चाहिए और साथ ही साथ रेट भी कम होना चाहिए। तो ये इस फ्रंट पे एक बड़ी राहत मिल सकती है। दूसरा है कि 28 परसेंट स्लैब में जो तमाम रोजाना के इस्तेमाल की चीजें हैं वहां पर सरकार बहुत ही सीरियसली विचार कर रही है कि इन तमाम चीजों को के स्लैब में कमी लाई जाए, यानी कि 28 परसेंट से घटाकर इसको 18 परसेंट में लाया जाए, क्योंकि इनिशियली जब जीएसटी का रेट तय हो रहा था उस वक्त जो प्री जीएसटी रेट्स थे उसी के हिसाब से उसको स्लैब में फिट किया गया था। लेकिन अब महसूस किया जा रहा है कि जो कॉमन यूज की वस्तुएं हैं और 28 परसेंट में है, इसकी वजह से काफी लोगों में परेशानी है, नाराजगी है। इसी वजह से इसको इसमें कमी की जा सकती है। इस जो लिस्ट है, मेरी जानकारी के मुताबिक जो हमें सूत्रों से जानकारी मिली है, ये लिस्ट काफी लंबी हो सकती है, लेकिन करीब पचास के करीब ऐसे आइटम है जिसमें बहुत ही सीरियसली विचार हो रहा है।
ये जो 50 के करीब आइटम है, ये तार वाली कंपनियां, प्लाईवुड वाली कंपनियां हो सकती हैं, कुछ मैट्रेसेस हो सकती हैं, बिजली के उपकरण हो सकते हैं, क्योंकि ऐसे आलोक बता भी रहे हैं कि लिस्ट काफ़ी लंबी है। आलोक को आज निकलना है जीएसटी के लिए। आलोक शुक्रिया आज सुबह सुबह हमको समय देने के लिए, बताने के लिए। ये कुछ एक चीज़ें आपके सामने हमने ग्राफिक्स में भी छापी हैं, लिस्ट काफ़ी लंबी है, आप इस पर ध्यान रखें। आलोक शुक्रिया आपका, खैर इस कार्यक्रम में जुड़ के हमको ये सारी जानकारी हमको देने के लिए। आगे बढ़ते हैं। नीति आयोग के वाइस चेयरमैन राजीव कुमार ने भी उम्मीद जताई है कि आने वाले दिनों में जीएसटी की सिर्फ तीन दरें होंगी। उन्होंने कहा कि 28 परसेंट टॉप जीएसटी रेट होगा, जिसमें गिनी चुनी चीजें ही शामिल होंगी। बस
मेरा अपना समझना है कि ये तीन दरें हो सकती हैं, एक ज़ीरो की, एक बारह और पंद्रह की और एक अट्ठाईस की। और अट्ठाईस में जो है वो कम से कम चीज़ें होंगी, वो ऐसी होंगी जिनको कि सिन गुड्स कहा जाता है, जैसे कि तंबाकू है या अल्कोहल है या बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं या बहुत बड़ी बड़ी बहुत महंगी ज्वेलरी है, इस किस्म की चीज़ें हैं। वो कोई एक गिनी चुनी दस पंद्रह चीज़ें अट्ठाईस में होंगी या और जैसे कि you know बहुत बड़े सात सितारा आठ सितारा होटलों के में रहने वाली बातें ये सब। और ज़ीरो में वो होंगी जो कि आम व्यक्ति के रोज़मर्रा के उपभोग की काम है, वस्तुएं हैं, और उनको उनको बड़ा किया जा सकता है और उसके बीच में एक दर होगी जिसमें कि बाकी सब कुछ आ जाए।
आज जीएसटी का दिन है, आज जीएसटी की बैठक शुरू हो रही है, दो दिन चलेगी, तो आज से ही हमारी नज़र पूरी रहेगी। और न केवल मोदी सरकार के मंत्री बल्कि इकोनॉमिस्ट और जीएसटी से जुड़ी हुई कंपनीज आज दिन भर आप Zee Business की स्क्रीन पर देखेंगे। लेकिन आज खबरों वाले शेयर कौन से हैं ये भी तो जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए सुमित मेरे साथ जुड़ चुके हैं। आज आपको सभी वो खबरों वाले शेयर्स बताने वाले हैं। सुमित बताएं।
शुक्रिया डिम्पी। आज न्यूज़ फ्लो भी काफ़ी है और साथ साथ आज नंबर्स भी बड़े हैं। पहले न्यूज़ फ्लो की बात करें तो आज आईपीओ एचडीएफसी लाइफ का आईपीओ का आज लास्ट डे है, क्रूशियल है ये। अब तक करीब करीब सवा गुना सब्सक्राइब हो चुका है और आखिरी दिन है टू सेवेंटी नाइन से टू नाइन्टी, तो हो सकता है जो फिगर्स हैं ये थोड़े और इंप्रूव होते हुए दिखाई पड़े, थोड़े और बेहतर आते हुए दिखाई पड़े, नजर रखें इसके ऊपर। इसके अलावा भारती एयरटेल कल ब्लॉक डील हुई थी और ब्लॉक डील में जो फंड है एक, एक जो उसने कुछ हिस्सेदारी बेची, मिडिल ईस्ट का फंड है उसने हिस्सेदारी बेची है, लेकिन ये जो हिस्सेदारी खरीदी है ये मेरिल लिंच ने खरीदी है करीब ढाई करोड़ शेयरों के आसपास और यूबीएस ने खरीदी खरीदी है करीब ढाई करोड़ शेयरों के आसपास, चार सौ अस्सी चार सौ बयासी की रेंज में ये हिस्सेदारी खरीदी गई है। इंडियन होटल पे आप नजर रख सकते हैं जहां पर टाटा सन्स ने कंपनी के अंदर हिस्सेदारी बढ़ाई है, करीब करीब 1.78 परसेंट हिस्सेदारी बढ़ाई और कुल हिस्सेदारी रफली उनतीस पॉइंट सेवन नौ परसेंट के आसपास पहुँच चुके हैं, यानी कि तीस परसेंट के करीब ये हिस्सेदारी पहुँच गई है। तो आप यहाँ पर भी नजर रखें, हो सकता है तेजी देखने को मिले। पेट्रोनेट के नंबर्स आए, नंबर्स अच्छे आए हैं, तो हो सकता है शेयर में उछाल आता हुआ दिखाई पड़े। आय सत्रह परसेंट बढ़ी है, ट्रिपल सेवन जीरो करोड़ ये नंबर आता हुआ दिखाई पड़ा है और एबिटा भी करीब करीब चौबीस परसेंट बढ़ के नौ सौ करोड़ रुपए इस तिमाही के अंदर आया है और मुनाफा भी अट्ठाईस परसेंट बढ़ के पाँच सौ, तो हो सकता है पेट्रोनेट एलएनजी के अंदर भी आज आप तेजी की उम्मीद लगा सकते हैं नंबर्स के बाद। एक क्यूपिड लिमिटेड छोटा शेयर है, लेकिन इसमें दो तीन खबरें हैं। पहला, ये कंपनी को ऑर्डर मिला है, करीब करीब चौबीस करोड़ का ऑर्डर है। दूसरा, कंपनी के नंबर्स भी आए हैं, पांच करोड़ से बढ़ के मुनाफा छह करोड़ हुआ है। नंबर बहुत अच्छे नहीं है, लेकिन फायर वर्क इसलिए हो सकता है क्योंकि कंपनी ने पहली बार डिविडेंड दिया है बीस परसेंट के आसपास, तो हो सकता है क्यूपिड में डिविडेंड और ऑर्डर के इंपैक्ट के चलते कुछ एक तेजी देखने को मिले। और इसके अलावा कुछ और अगर खबरों की बात करें तो काइनेटिक इंजीनियरिंग पे खबर है, जहां पर ब्रिटिश मोटरसाइकिल नॉर्टन के साथ कंपनी ने करार किया है और ये भारत में दो जो इनकी हाई एंड बाइक्स है उनको बेचेगी। पंद्रह नवंबर को औपचारिक ऐलान कंपनी करेगी, लेकिन काइनेटिक इंजीनियरिंग में खबर के आधार पर तेजी देखने को मिल सकती है।
ठीक है, ये कुछ एक खबरों वाले शेयर्स हैं जिनके साथ आज करना के न्यूज़ है। लेकिन सुमित, आज दो नंबर्स भी तो है, आज टाटा मोटर्स के नंबर्स भी आने वाले हैं। जरा मेरे को बताएंगे टाटा मोटर्स के नंबर कैसे रह रहे हैं आज?
नहीं भी टाटा मोटर्स के केस में अगर नंबर्स की बात करें तो नंबर्स में आय से ज़्यादा मार्जिन और मार्जिन से ज़्यादा मुनाफा बढ़ता हुआ दिखाई पड़ेगा। टाटा मोटर्स की पर्टिकुलरली अगर बात करी जाए, टाटा मोटर्स में जो सेल्स है वो पाँच परसेंट बढ़ने का अनुमान है, रफली सिक्सटी नाइन या फिर सत्तर हज़ार करोड़ रुपए के आसपास सेल्स रह सकती है। वहीं कंपनी अगर मार्जिन की बात करें या मुनाफे की बात करें तो इक्यावन फीसदी मुनाफा बढ़ने का अनुमान है। बारह सौ बत्तीस करोड़ रुपए कंपनी का मुनाफा इस तिमाही के अंदर आ सकता है। आठ सौ बारह करोड़ से बढ़ के ये मुनाफा आने का अनुमान लगाया जा रहा है और एबिटा भी चौदह फीसदी के आसपास बढ़ सकता है इस तिमाही के अंदर। क्रूशियल इसलिए कंपनी के जो अदर इनकम है वो तो हेड दे गई बेनिफिट, लो बेस का इंपैक्ट भी रहेगा और साथ साथ जेएलआर करीब दस साढ़े दस परसेंट वॉल्यूम यहाँ पर बढ़ने का अनुमान लगाया जा रहा है। और उसके अलावा जिससे टैक्स आउटफ्लो है वो कम होगा, उसका भी इंपैक्ट कंपनी के नंबर्स के ऊपर आता दिखाई पड़ेगा।
ठीक है,
साथ ही साथ औरबिंदो फार्मा के भी नंबर्स आ जाने हैं।
ठीक है,
औरबिंदो फार्मा के अगर नंबर्स की बात करी जाए तो वहां पर जो बिक्री है वो करीब नौ फीसदी बढ़ने का अनुमान है। इकतालीस सौ अट्ठारह करोड़ रुपए बिक्री इस तिमाही के अंदर रह सकती है कंपनी की तरफ से। वहीं मुनाफे की बात करें तो मुनाफा भी दस फीसदी के आसपास बढ़ने का अनुमान है, छह सौ चौंसठ करोड़ रुपए मुनाफा रह सकता है। और उसके अलावा कुछ और अगर फिगर की बात करें तो एबिटा भी करीब करीब ग्यारह परसेंट बढ़ने का अनुमान है। तो बहुत ज्यादा इंकरेजिंग नंबर नहीं है, लेकिन बहुत डिस्करेजिंग नंबर भी नहीं है।
ठीक है,
More less flat, flat to positive bias साथ वे औरबिंदो फार्मा के नंबर आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं।
ठीक है। और अरबिंदो फार्मा के नंबर्स आपको पता लग गए, कुछ ज़्यादा एक्साइटमेंट तो नहीं, लेकिन हाँ फिर भी ठीक नंबर्स रह सकते हैं। टाटा मोटर्स पे वैसे जगदीश जी आपको कॉल दे चुके हैं, बाय के नंबर्स भी ठीक ठाक आने की उम्मीद है, कुछ ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट तो खैर नहीं दिख रही टाटा मोटर्स के नंबर से भी इस बार। आगे बढ़ते हैं, Commodities market का एक बार जरा आउटलुक ले लेते हैं। मेरे साथ वीरेश जुड़े हैं, उनसे बातचीत करके एक बार ये समझते हैं कि कैसे आज ट्रेड लिया जाए। वीरेश, शुक्रिया समय देने के लिए। आप कैसे करेंगे ट्रेड आज कच्चे तेल में स्पेशली बताइए कैसे होगा ट्रेड?
देखिए, पिछले कई दिनों में हमने को एक अच्छा सा एक रैली देखने को मिला है।
हाँ।
इंटरनेशनल मार्केट में 57 डॉलर के ऊपर भी एक बार ट्रेड करते हुए देखने को मिला था।
हम्म।
वहां से मार्केट में एक करेक्शन का एक ट्रेंड बना हुआ है और इस महीने के एंड में एक ओपेक का बैठक भी होने वाला है।
हम्म।
मार्च के बाद उनको प्रोडक्शन कट कंटिन्यू करेगा कि नहीं, नहीं करेगा, इसके ऊपर डिसीजन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस सब के चलते हुए मार्केट आज का ट्रेडिंग सेशन में देखा तो एक करेक्शन अभी भी लग रहा है।
ठीक है।
इसलिए इंट्राडे ट्रेडर्स को मैं सेलिंग का रिकमेंड करूंगा। अराउंड 3700 में 3740 के स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना चाहिए और आज के लिए मेरा लक्ष्य होगा 3630 लेवल्स का।
gold Buy करेंगे तो उसका टारगेट क्या होगा सर आज, अगर gold Buy करना होगा तो?
देखिए, gold में एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आ रहा है, इवन ईयर एंड का भी है, ओवरऑल पॉजिटिव ट्रेंड बना हुआ है। इंटरडे टारगेट देखे तो मेरे को लग रहा है अराउंड 29,600, 650 लेवल तक मार्केट जा सकता है।
ठीक है वीरेश, शुक्रिया आपका ये दोनों ट्रेड्स हमको बताने के लिए। कच्चे तेल में बिकवाली करनी है, सोने पे खरीदारी करनी है, उनतीस हजार छह सौ तक का टारगेट है सोने पे, और तेल के अंदर छत्तीस तीस का टारगेट है बिकवाली का। एक सौदा प्लस एक सौदा शॉर्ट, दोनों का अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है। ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स आपका इंतजार कर रही हैं। अंचल भी जुड़ चुके हैं मेरे साथ। अंचल बताएं क्या है कहती है रिपोर्ट्स।
शुक्रिया डिम्पी, कई सारे रिजल्ट्स आ रहे हैं तो उन्हीं पे कई सारी रिपोर्ट्स हैं। शुरुआत करेंगे श्री यूनाइटेड ब्रेवरीज से पहले। काफी ब्रोकर्स ने यूनाइटेड ब्रेवरीज पर अपनी रिपोर्ट जारी की है। सबसे पहले तो कोटक सिक्योरिटीज की तरफ से बिकवाली की सलाह आई है, टारगेट दिया एक सौ अड़तीस का। देखिए नतीजे अच्छे हैं लेकिन एक ही चीज है, शेयर चल चुका है और यहां से मुनाफा वसूली हो सकती है। दूसरी ओर यूबीएस ने बिकवाली की सलाह दी है यूनाइटेड ब्रेवरीज के ऊपर। अब जो लक्ष्य है 760 से बढ़ाकर 825 जरूर किया है, लेकिन उनका मानना है कंपनी के लिए सबसे बड़ा ट्रिगर रहेगा वो ये रहेगा कि अपना मार्केट शेयर कैसे रिटर्न करें। मार्जिन अच्छे हैं लेकिन मार्केट शेयर को रिटेन करना एक बड़ा चैलेंज रहेगा कंपनी के लिए और वही कारण है सेलिंग दे रहे हैं। श्री सीमेंट की बात करते हैं, नोम्यूरा की तरफ से एक नई रिपोर्ट आई है, श्री सीमेंट में खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। आप अगर टारगेट्स देखेंगे तो टारगेट्स दिए जा रहे हैं तेईस सौ तेईस हजार पांच सौ के, नतीजा अनुमान के मुताबिक रहे कहीं ना कहीं, लेकिन हाँ ये है कि अभी भी सीमेंट स्पेस पे टॉप पिक के तौर पे बनी हुई है श्री सीमेंट और आगे भी तेजी रह सकती है। इसके विपरीत सीएलएसए ने श्री सीमेंट को अंडर perform रेटिंग जरूर दी है, लेकिन जो टारगेट है उसे रिवाइज किया है। टारगेट अब अठारह हजार सात सौ पचास रुपए से बढ़ाकर जो नया टारगेट है उन्नीस सौ उन्नीस हजार पांच सौ रुपए किया है। रेटिंग अंडर perform करने का सिर्फ एक कारण है डिम्पी, नतीजे अच्छे थे लेकिन उनका मानना है कि जो एक मूव था सीमेंट कंपनी पे अब वो रिवर्स हो सकता है।
ओके।
दूसरी ओर एक और रिपोर्ट आई है भारत फोर्ज के ऊपर, एंटिक की खरीदारी की सलाह दे रहे हैं भारत फोर्ज के ऊपर। छह सौ छब्बीस रुपए का टारगेट जो टारगेट था उसे अब रिवाइज किया जा रहा है, नौ सौ चार रुपए सीधा कर दिया है। एक अच्छे खासे क्वांटम लीप से टारगेट को बढ़ाया गया है। स्ट्रांग नंबर्स थे, वॉल्यूम स्ट्रांग है, जो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स हैं वो स्ट्रांग है, यानी सभी पैरामीटर्स में एंटिक मानता है एक शानदार बेट हो सकती है अगर आप लंबी अवधि के लिए निवेश करना चाहते हैं भारत फोर्ज में। और लास्टली ल्यूमिक्स इंडस्ट्रीज के ऊपर एडलवाइस की तरफ से एक रिपोर्ट आई है, खरीदारी की सलाह दे रहे हैं, जो टारगेट है वो पच्चीस सौ साठ दिया है। देखिए लागत घटी है कंपनी की और वो एक अच्छा ट्रिगर है कंपनी के लिए। और काफी क्वार्टर से हम देख रहे थे ल्यूमिक्स इंडस्ट्रीज कोशिश कर रहा था अपने खर्च को कर्टेल करने के लिए, अगर ये ट्रेंड जारी रहता तो एडलवाइस का मानना एक अच्छा बेट हो सकता है, स्पेशली जब से एलईडी सेगमेंट में उतरे हैं, इन्होंने एलईडी सेल्स शुरू किए, वो एक नया ट्रिगर होगा कंपनी के लिए।
ल्यूमिक्स आज का शेयर हो सकता है, चल सकता है। भारत फोर्ज आज का शेयर हो सकता है, अच्छा मूव दे सकता है। इन दोनों शेयर्स पे आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा, जो ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट हमको समझ में आ रहे हैं। अंचल शुक्रिया ये बताने के लिए ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट इस समय क्या कह रही है।